आज मैं बना रही हूँ ऐसी मिठाई जिसमें ना तो गैस जलाना है, ना तो कुछ पकाना है और ना ही इसमें ढेर सारे इंग्रेडिएंट लगने वाले हैं। तो बहुत ही टेस्टी मिठाई आज की बनने वाली है, वो भी बिना गैस जलाए, बिना कुछ पकाए, ना खोआ बनाने की झंझट है, ना छेना फाड़ने की झंझट, और सिर्फ एक कप दूध से बन करके तैयार हो जाएगा। और समय भी बहुत कम लगेगा, कम इंग्रेडिएंट, कम समय में 5 मिनट में मिठाई बन के तैयार हो जाएगा और बहुत ही डिलीशियस मिठाई बनेगा, महँगी वाली। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है kanti'seasykichen में। तो ये आज मैं बना रही हूँ ब्रेड से रसमलाई। तो ब्रेड की रसमलाई बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है milk आ, मलाई, मतलब दूध का जो मलाई होता है वही वाला मैंने गाढ़ी मलाई ली है 4 चम्मच, और उसमें 3 चम्मच Milk powder ऐड किया है और 2 चम्मच पिसी हुई चीनी। तो अगर आपके पास Milk powder आ, नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में आप दूध का गाढ़ी मलाई सिर्फ चीनी के साथ भी बना सकते हैं या डेयरी वाइटनर जो आता है उसे भी ले सकते हैं। वो बहुत ही आसानी से आजकल हर जगह ग्रोसरी के दुकान में मिल जाता है। और इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो इसके लिए सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। इस तरह से मिला देना है। और हमारे घर में दूध तो डेली आते हैं हम लोगों के घर में, और उस पर मलाई भी पड़ता है, तो बस ये फ्रेश मलाई लेनी है, बहुत पुरानी मलाई नहीं लेना है। और यहाँ पर हमने अब लिया है ब्रेड। तो ये रसमलाई मैं ब्रेड का बना रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से कटोरी या गिलास से ब्रेड के स्लाइस को काट लेना है। अगर आप चौकोर काट रहे हैं तो बस किनारे वाला जो ब्राउन वाला पार्ट होता है उसको हटा करके और चक्कू से भी स्क्वायर में 4 भाग में काट सकते हैं। और इस तरह से कटोरी या गिलास के सहायता से भी आप गोल आकार में भी काट सकते हैं। अब आकार आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा रख सकते हैं, ये देखिए। और जो ब्राउन वाला पार्ट ब्रेड का जो बचेगा ना किनारे वाला, तो आप उसको भी आराम से यूज कर सकते हैं। ब्रेड क्रम्स बना के या पकौड़े या उपमा बना के आप कोई भी डिश बना सकते हैं। तो उसको फेंके नहीं, उसका भी इस्तेमाल कर लें। और यहाँ पे ये देखिए गोल आकार में मैंने काट लिया है। और काटने के बाद से इसके ऊपर ये जो मलाई वाला मिश्रण है ना, उसे बीच में लगा देना है। इससे बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा ये मिठाई खाने में। तो इस तरह से पूरा अच्छे से इस पर स्प्रेड करके ऊपर से दूसरा ब्रेड का एक टुकड़ा लगाना है। इस तरह से सारा तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारा इसको बना लिया है। अब यहाँ पे हमने लिया है 1 कप नॉर्मल दूध जो पहले से उबला हुआ दूध है, उबला हुआ ही लेना है, लेकिन ठंडा है ये, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध है। और इसमें डिप करना है जिससे कि ब्रेड अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और डाल करके दोस्तों इसको छोड़ना नहीं है ज़्यादा देर, तुरंत निकाल लेना है। और ये देखिए अभी भी जो दूध बचा है ना, उस दूध में चलिए Milk powder ऐड करेंगे दो चम्मच और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और इसमें भी चीनी ऐड कर देंगे दो चम्मच। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए मैंने Milk powder को ऐड कर लिया है, इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं है, अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब इसमें चीनी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे, पिस्ता और बादाम का कतरन। तो अगर आपके ड्राई फ्रूट पूरी तरह से डालना ऑप्शनल है। और इसमें अब मिक्स कर देंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर और थोड़ा सा फूड कलर। तो यहाँ पे मैं फूड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ, येलो वाला फूड कलर है। दोस्तों अगर आपके पास येलो कलर नहीं है तो भी कोई बात नहीं है, अगर केसर हो तो आप उसे हल्का गुनगुना दूध में भिगा करके इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा और कलर भी आ जाएगा। अगर आपके पास केसर भी नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए बस फूड कलर मैंने सिर्फ कलर के लिए डाली है कि दूध का कलर बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और इसमें इलायची पाउडर डाल दिया फ्लेवर के लिए और मिक्स कर देंगे। अब दूध तैयार है यहाँ पे रसमलाई के लिए। तो चलिए ये जो हमने ब्रेड तैयार करके रखा है ना, उसके ऊपर जो है इस दूध को ऐड कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि कितना देखने में ही इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है और खाने में भी ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बना था। इसका तो कोई जवाब ही नहीं है, मतलब कि देख करके और खाने में बिल्कुल नहीं लग रहा था कि ये ब्रेड से बना है। और इस तरह से आप इतनी महंगी वाली मिठाई घर पे इतने कम इंग्रेडिएंट से और कम बजट में बना करके आप तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से पूरे तरह से चम्मच से दूध डाल करके उसके ऊपर और अच्छे से कवर कर देंगे ब्रेड को। और इसके ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता और बादाम के कतरन से गार्निश कर देंगे। तो ये देखने में और भी सुंदर लग रहा है दोस्तों और बहुत ही अच्छी और टेस्टी मिठाई कम समय में बन के तैयार है। इस तरह से अगर अचानक से कोई घर में मेहमान आ जाए या कोई भी त्यौहार हो तो भी आप फटाफट से इसे बना करके और खूब सारी तारीफ़ पा सकते हैं। और ये चलिए देख मैं कट करके दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट है एकदम और देखने में लग रहा है ना कि एकदम छेने का ये रसमलाई है और स्पंजी भी दिख रहा है कितना अच्छा, बहुत ही सॉफ्ट बना है और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। इस तरह से मुँह में एकदम घुल जाने वाला ये मिठाई बन के तैयार है।
तो अगर आप लोग भी इस तरह से आसान रेसिपी चाहते हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए इसे फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.